सो हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक कमाल की और फ्रेश video में। दोस्तों आज की video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों आपके बिजी टाइम में यार आपको wallpaper रोज़ रोज़ change करने का टाइम नहीं मिल पाता है, तो आप लोग भी चाहते होंगे कि अपने किसी भी Xiaomi phone के अंदर में भाई आपका wallpaper ऑटोमेटिकली change होता रहे और आपको नया नया wallpaper देखने को मिले कुछ इस तरीके से। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने अपने फ़ोन के screen को ऑफ़ किया, यहाँ पर मैं ऑन करता हूँ तो कुछ इस तरीके का wallpaper आ गया। फिर मैं फ़ोन को ऑफ़ करता हूँ पावर बटन से और यहाँ पर फिर से screen को ऑन करता हूँ तो कुछ नया wallpaper है। फिर से मैं एक बार फ़ोन के screen को ऑफ़ करता हूँ, फिर से ऑन करता हूँ तो यहाँ पर नया wallpaper आ गया है। तो ये सारे wallpaper किस तरीके से आते हैं, ऑटोमेटिकली किस तरीके से काम करते हैं, आज इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। और इसके लिए दोस्तों यकीन मानिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट में हो जाएगा भाई। कोई भी चीज़ डाउनलोड वगैरह कुछ भी नहीं करना है, आपके फ़ोन के अंदर ही ये ऑप्शन मिल जाता है। कुछ लोगों को मालूम होगा लेकिन यूज़ नहीं कर पाते होंगे और बहुत सारे लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस video को एक लाइक कर दीजिएगा भाई, क्योंकि ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। अब बेसिकली इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को सेटिंग के ऑप्शन में चले जाना है। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद भाई आप लोगों को नीचे आ जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा lock screen करके, अब इसके ऊपर में आप लोग एक बार क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर जब आप लोग क्लिक कर देंगे तो आपके सामने में एक ऑप्शन होगा ग्लेंस फॉर एम आई। अब कुछ लोगों के इसमें ये wallpaper क्रेजॉल्स करके ऑप्शंस होगा और कुछ लोगों में ग्लेंस फॉर एम आई करके ऑप्शंस होगा। तो यहाँ पर wallpaper क्रेजॉल्स होगा तो उस पर आप लोग क्लिक करके इसे एनेबल कर सकते हैं, और जिनके इसमें ग्लेंस फॉर एम आई लिखा हुआ आ रहा है वो इसके ऊपर में क्लिक कर लें। यहाँ पर टर्न ऑन का ऑप्शंस होगा, सेम ऑप्शंस आपके इसमें भी दिखाएगा भाई, इसे ऑन कर लेना। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शंस दिखेगा ग्लेंस कैटेगरी। अब यहाँ पर इमेज की कैटेगरी आपको फॉलो करना है कि आप अपने होम screen पर किस तरीके की इमेज कैटेगरी देखना चाहते हो। जैसे मैं इंटरटेनमेंट की दे देता हूँ, फैशन एंड की दे देता हूँ, और साथ ही साथ फूड मुझे पसंद है वो दे देता हूँ। यहाँ पर did you know वाला ऑप्शंस है, और साथ ही साथ यहाँ पर टैलेंट और यहाँ पर म्यूज़िक वगैरह का मैंने सेलेक्ट करके रखा है, गेमिंग्स वगैरह का। तो ये सारी चीज़ को मैंने फॉलो कर दिया है। अब जिस जिस चीज़ों को आपने फॉलो किया सेम उसी की wallpaper आप लोगों को lock screen पर दिखाई देगी और उसे आप अपने होम screen पर भी सेव कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। साथ ही साथ यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाता है गैलरी फ़ोटो का। अगर आप चाहते हैं कि आपकी फ़ोटो क्लिक की हुई फ़ोटो है, कुछ फ़ोटोज़ आपकी क्लिक की हुई है, 10-12 फ़ोटो है, उसी फ़ोटोज़ को बार-बार जब भी आप फ़ोन ऑन करो या lock screen पर किसी का फ़ोन आए या फ़ोन देखो आप तो वो वाली wallpaper आए, तो आप इसमें गैलरी से फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर जो है फ्रीक्वेंसी भी आपका दिया गया, साथ ही साथ यहाँ पर एडवांस का भी ऑप्शंस है कि आप चाहो तो इसे अपडेट भी wallpaper कर सकते हो मोबाइल डाटा के द्वारा। और show quick view on buttons lock, button से जब lock करते हो तो भी आपको ये दिखे, तो ये वाले ऑप्शंस को आप इनेबल कर सकते हो। इससे आप काफ़ी आसानी से आपका wallpaper ऑटोमेटिकली आपके Xiaomi phone के अंदर में या पोको फ़ोन के अंदर में change होता चला जाएगा।
एक चीज़ का दोस्तों ध्यान रखना है कि थीम्स में आप लोगों को जो आपका इनबिल्ट थीम्स मिलता है उसी के ऊपर मैं आप लोगों को एनेबल करके रखना है, क्योंकि ये जो है इस थीम के साथ में ज़्यादा अच्छे तरीके से सपोर्ट करता है। तो आप क्लासिक या लिमिटलेस जो भी थीम आपको Xiaomi के फ़ोन के अंदर में इनबिल्ट मिलती है कंपनी की तरफ से, उसे अप्लाई कर देना है। उसके बाद इस फंक्शन को ऑन कर दीजिए तो काफ़ी आसानी से भाई आप यूज़ कर पाओगे। और आपका wallpaper जब भी आप फ़ोन को पावर ऑफ करोगे तो एक नया wallpaper ही आपको screen पर देखने को मिलेगा, कुछ इस तरीके से। सो गाइज़, ये video अगर आपको अच्छी लगी तो इस video को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कोई क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग video में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना भाई।